योग के संदर्भ में वैसे तो अनेक तरह से बातें होती है, पर आज हम थोड़ा सा उसका एक अलग पहलू समझने की कोशिश करते हैं। वास्तव में जो अध्यात्म ज्ञान को पा चुके हैं, जिन्होंने अध्यात्म ज्ञान प्राप्त कर लिया है, उनको अपने इस अध्यात्म के मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए जो मार्गदर्शक है, या तो वो पथ है, या किस तरह से वो आगे बढ़ सकता है, ये योग है। तो इसीलिए योग के संदर्भ में अगर हम कुछ समझना चाहें तो हमें पतंजलि को ही और रेफर करना है। उनका जो पतंजलि योग सूत्र है उसी से हम समझ सकते हैं। तो पतंजलि के अनुसार योग क्या है, तो व्याख्या जैसा हम सरल रूप में समझने के लिए कह सकते हैं कि चित्त की वृत्तियों का निरोध करना, चित्त की जो वृत्तियां हैं उसका निरोध यानी उसको रोकना, ये योग है, ऐसा पतंजलि कह रहे हैं। यानी एक चित्त है और उसकी वृत्तियां हैं, उसे हमें रोकना है बस। लेकिन चित्त क्या है, वृत्ति क्या है और कैसे रुक सकता है, तीनों स्टेप अगर समझना चाहे तो चित्त क्या है? चित्त यानी चेतन, चेतन जिससे हमें कार्य करने की प्रेरणा मिलती है वो चित्त है। और ऐसा ग्रंथों में समझाया गया है कि सृष्टि का जब उद्भव हुआ तो सतोगुण का जब प्रभाव रहा, ज़्यादा सतोगुण का प्रभाव रहा, उस समय चित्त की उत्पत्ति हुई, यानी चित्त पूर्ण रूप से सतोगुणी है। और कार्य क्या है चित्त का? तो सबसे पहला, जैसे अभी हम समझ रहे थे कि कोई भी कार्य करने की प्रेरणा देना ये चित्त का काम है। चित्त की प्रेरणा से जब कोई कार्य हो रहा है तो उस कार्य को संग्रहित करना ये भी चित्त का काम है। और एक आगे और बात बताई जाती है कि जो हम स्मरण करते हैं उसको भी संग्रह करना ये चित्त का काम है।
तो जब कहते हैं कि हमारे चित्त के सामने कोई दृश्य है, कोई वस्तु है, और अगर दृश्य और वस्तु नहीं भी है तो कल्पना है, यादें हैं, तो कहते हैं कि किसी वस्तु में, दृश्य में, कल्पना में, स्मृति में जब चित्त उलझ जाता है, उसमें उलझने की जो प्रक्रिया हुई, इसको चित्त की वृत्ति कहा जाता है। तो सरल शब्दों में कि जब हमारा चित्त कहीं उलझ गया, ये चित्त की वृत्ति है, तो यानी जो उलझा है वो उलझे ना, वो उपाय योग है। चित्त को दृश्य में, वस्तु में, कल्पना में, यादों में उलझने से रोकना ये योग है। तो कैसे रोका जा सकता है? तो उसके उपाय, दस उपाय बताए हैं हालाँकि पतंजलि ने, और ये उपाय अलग-अलग श्रेणी के अनुसार समझाए जाते हैं कि क्योंकि ये अध्यात्म ज्ञान पाने के बाद उस राह पर आगे चलने वाले को मार्गदर्शन देता है, तो इसीलिए उसके तीन अलग-अलग श्रेणी बनी है कि एक उत्तम श्रेणी के साधक कि जो पूर्व जन्मों से इस राह पर चल रहे हैं और उनके लिए जो पहले से ही इस यात्रा पर निकल चुके हैं, उनके चित्त को रोकने के लिए जो उपाय बताए गए हैं, दो उपाय कहे हैं, अभ्यास और वैराग्य। कि उनका चित्त अभ्यास से भी रुक जाता है और उनका चित्त वैराग्य से भी रुक जाता है। अभ्यास यानी अध्यात्म विद्या का अध्ययन, अभ्यास यानी किसी भी कार्य को बार-बार करना, ये अभ्यास है। अब अभ्यास से क्या करते हैं? तो कहते हैं कि चित्त की चंचलता को रोकते हैं। अब अभ्यास किस तरह से काम करता है? तो एक दृष्टांत छोटा सा मुझे याद आ रहा है इस संदर्भ में कि एक राजा थे और अपने महल के झरोखे से एक बार उन्होंने बाहर जब देख रहे थे तो उनकी दृष्टि गई कि दूर कहीं पर हरी हरी घास है और वहाँ पर एक चरवाहा जो है बकरियों को चरा रहा है।
राजा ने देखा बकरी को सुबह के समय में कि हरी हरी घास है, बकरी घास चर रही है। शाम के समय में देखा देखा बकरी घास चर रही है। बार बार राजा ने उस तरफ ध्यान दिया तो उसको समझ में आया कि जब देखो मैं जब मैं जब भी देखता हूँ तो बकरी घास ही चरती है, ये दिन भर यही करती है क्या, और इतना करने पर भी क्या उसका पेट भरता होगा। तो कहते हैं कि राजा ने एक उपाय किया और अपनी प्रजा में एक जो है ढिंडोरा पिटवाया, दरबार में एक बकरी रखी और कहा कि भाई जो इस बकरी का पेट भर दे उसको मुंह मांगा इनाम मिलेगा। अब इनाम की लालच से बहुत लोग तैयार हो रहे हैं। पहले दिन एक व्यक्ति लेकर के गया, दिन भर उसको खूब हरी भरी घास खिलाई, हरी हरी घास खाते खाते पूरा दिन बीता, शाम हुई। उस व्यक्ति ने सोचा आज तो खूब घास खाई, बकरी का पेट भर गया। लेकिन जब राजा के सामने दरबार में लाए, राजा ने कहा मैं परीक्षा करूं पहले। बकरी के सामने फिर से हरी घास डलवाई, जैसे हरी घास देखी बकरी ने उसको खाना शुरू किया। राजा ने कहा भाई इसका पेट तो भरा नहीं, अगर पेट भरा होता तो ये घास नहीं चरती थी। और व्यक्ति हार गया। दूसरे दिन दूसरा ले गया, तीसरा ले गया, बहुत लोग आए, प्रयत्न किया, लेकिन वही बात होती, जैसे राजा के सामने बकरी आती उसके सामने घास डालते, बकरी घास खा लेती। अब क्या करे? तो कहते कई दिनों से ये जो चल रहा था घटनाक्रम, एक बहुत बुद्धिमान सज्जन व्यक्ति इसको देख रहे थे। आखिर में जब सब हार मान गए तो वो गए राजा के सामने, कहा राजन मैं आपकी बकरी का पेट भर सकता हूँ। राजा ने कहा सोच लो भाई, इतने सारे लोग ले गए, सब हार गए। कहा कोई बात नहीं, इतने सारे हो गए, मैं एक और सही। वो व्यक्ति ले गया। अब उसने क्या किया कि जो बकरी थी उसके गले में रस्सी डाली लंबी, और उसको लेकर के जहाँ बहुत ही हरा भरा घास था उस मैदान में ले गया। और अब बकरी ने जैसे देखा घास, बड़ी खुश हो रही है। लेकिन हुआ क्या कि जैसे बकरी उस घास को खाने के लिए आगे बढ़ती है, जैसे उसने उसका मुंह घास के नज़दीक गया, इसने एक डंडा रखा था, बड़ी ज़ोर से बकरी के मुंह पे एक डंडा मारा। अब क्या हुआ कि चोट लगी, बड़ी ज़ोर से दर्द हुआ, बकरी थोड़ी देर रुक गई। अब खड़ी है, सामने घास भी है, लेकिन बकरी घास नहीं खा रही है। थोड़ा समय बीता, जब थोड़ा दर्द कम हुआ, उसने दोबारा कोशिश की। दूसरी बार जब बकरी घास खाने लगी, उस व्यक्ति ने दोबारा उसको मारा। कहते हैं कि दिन भर यही क्रम चला, बकरी थोड़ी कोशिश करे और उसको डंडा दिखे।
तो शाम होते होते ये हुआ कि बकरी ने कुछ नहीं खाया है, पूरा पेट खाली पड़ा है, पेट चिपक गया है, लेकिन घास देख करके बकरी खा नहीं रही है। अब शाम को वो व्यक्ति गया दरबार में राजा के सामने, बकरी को खड़ा किया। सबने देखा भाई आज तो बकरी तो बिल्कुल जो है उसका पेट चिपका है, कुछ नहीं खाया है। राजा ने हमेशा की तरह मैं परीक्षा करता हूँ कहा, घास मंगाई, बकरी के सामने घास है, बकरी को भूख लगी है, घास सामने है, लेकिन उसको डंडा याद आ रहा है, तो घास सामने है फिर भी बकरी ने घास नहीं खाई। राजा ने कहा ये तो कमाल हो गया, आश्चर्य हो गया कि इतनी जो है इतनी बार लोगों ने कोशिश की लेकिन बकरी का पेट नहीं भरा। तो यहाँ पर जो बात हम समझ रहे हैं अभ्यास की, कि ये बताया गया कि जैसे बकरी ये हमारा चित्त है, घास है, वृत्ति है। अब बकरी को घास से रोकने का एक ही उपाय था और वो था उसको दर्द, डंडा। तो ऐसे ही हमारा चित्त कोई भी विषय हमारे सामने होगा तो उसकी तरफ आकर्षित होता है और उसकी तरफ वो आगे बढ़ेगा, लेकिन वहाँ से रोकने के लिए जो पहला उपाय बताया उत्तम श्रेणी के साधक के लिए कि उसे रोकना है अभ्यास के माध्यम से। अभ्यास किसका? अभ्यास स्मरण का, अभ्यास प्रभु के नाम के जप का। इसके माध्यम से जब विषय की तरफ मन जाए उसको प्रभु के नाम में लगो, फिर विषय की तरफ मन जाए उसको प्रभु के नाम में लगाओ। ऐसा करते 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 और उसकी चंचलता खत्म होती है। तो पहला तो ये उत्तम श्रेणी वालों के लिए है कि अभ्यास से और वैराग्य से चित्त का जो है वृत्तियों से हम निरोध कर सकते हैं। दूसरी श्रेणी है मध्यम श्रेणी। मध्यम श्रेणी यानी जिसने इसी जीवन में योग के मार्ग पर यानी अध्यात्म के राह पर चलना शुरू किया है, वो मध्यम श्रेणी का साधक है। उसके लिए क्या उपाय है? उसके लिए उपाय है कि भाई जो भी कर्म करते हैं ईश्वर प्रणिधान यानी ईश्वर को ईश्वर को समर्पित करते हुए इस कार्यों को करना। यानी हर एक कार्य में जो भी कर रहे हैं, खा रहे हैं तो भी, और संसार के जो भी काम कर रहे हैं उसको ईश्वर को अर्पित करने से क्या होता है कि अपने अंदर में एक अलग तरह की भावना जागृत होती है और वो साधक फिर एक ही तरफ उसका चिंतन रहता है और वो सिर्फ ईश्वर की तरफ रहता है, और जिससे उसके चित्त का दूसरी तरफ जाना यानी विषयों की तरफ जाना वो उसका खत्म होता है, यानी उसकी वृत्तियाँ खत्म हो जाती है। दूसरा तरीका है।
तीसरी श्रेणी यानी निम्न श्रेणी के, यानी जो साधक अभी जिसने अध्यात्म ज्ञान प्राप्त किया है और अभी जो चलना शुरू कर रहे हैं, उनके लिए क्या उपाय है? तो उनके लिए उपाय जो बताया है वो है अष्टांग योग। तो दस तरह के निरोध के उपाय हैं, लेकिन उसमें मुख्य मुख्य की चर्चा हम करेंगे। तो निम्न श्रेणी के लिए अष्टांग योग बताया है। तो अष्टांग योग क्या है? जैसे यम, नियम आठ अंग है। अष्टांग मतलब आठ अंग है। क्या क्या है? यम है, नियम है, आसन है, प्राणायाम है, प्रत्याहार है, धारणा है, ध्यान है और समाधि है। ये आठ अंग है। और इन आठ अंग के और माध्यम से हम अपने चित्त की वृत्तियों को रोक सकते हैं। यानी चित्त की जो चंचलता है, बार बार विषयों की तरफ आकर्षित होना, इसको हम रोक सकते हैं और उसके लिए हमें अष्टांग योग सहायक होता है। और अष्टांग योग में जो आठ अंग में सबसे पहला अंग है वो है यम। और जो आठ अंग में सबसे पहला जो अंग है यम जो है, यम क्या है? यम का मतलब होता है अनुशासन। तो यम पांच बताए गए हैं, लेकिन यम क्या है उसको समझाने के लिए कहा कि यम्यते निम्यते चित्तम, कि जिसके माध्यम से हमारा चित्त नियंत्रण में हो जाता है वो यम है। तो चित्त का नियंत्रित होना ये एक अनुशासन के माध्यम से हम करते हैं और इसीलिए जो यम को प्रथम स्थान दिया गया है, अष्टांग योग में प्रथम स्थान यम को दिया गया है। अब ये जो पांच यम है, हालांकि पतंजलि ने यम के जो पांच यम है उसके बारे में नहीं ज़्यादा बताया है, लेकिन उसका जो परिणाम है, अगर आप उसका पालन करते हो, उस यम को अपने जीवन में आचरण में पालन में लाते हो, तो उसके परिणामों की चर्चा पतंजलि ने योग सूत्र में कही है। तो ये जो यम है अनुशासन के लिए, अब देखो अनुशासन क्यों ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ हम चित्त के वृत्तियों को यानी उसकी चंचलता को बार बार बाहर की तरफ भागने का जो उसका स्वभाव है उसको रोकना चाहते हैं। और किसी भी जो है चंचलता को, चंचल वस्तु को रोकने के लिए अनुशासन जरूरी होता है। बिना अनुशासन के एक सही दिशा में कहते हैं कि हमारी जो है वृत्ति यानी हमारा जो है प्राणों का प्रवाह एक सही दिशा में नहीं होता है। देखो इसके लिए दृष्टांत के रूप में गुरु महाराज जी अनेक बार सुनाते हैं इस बात को कि जैसे एक चुंबक होता है, एक लोहा होता है। लोहे में और चुंबक में क्या फ़र्क होता है? तो कहते हैं कि चुंबक के अंदर जो उसके जितने भी जो सेल है, कहते हैं कि सारे एक ही तरह में, एक ही दिशा में गति करते हैं। और लोहे के अंदर क्या होता है? कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, उसकी गति मनमानी अलग अलग दिशा में, एक से विपरीत दिशा में दूसरा जा रहा है, इस तरह से उसके अंदर की गति होती है। तो इसलिए चुंबक में और लोहे में क्या फ़र्क है कि चुंबक में आकर्षण है। क्यों? क्योंकि उसकी सारी एनर्जी एक ही दिशा में प्रवाहित होती है। तो इसी तरह से जब हम अनुशासन को जो है अपने जीवन में लाते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारी भी जितनी भी एनर्जी है, हमारी जितनी भी जो है शक्ति है, प्राण की जो एक गति है, वो एक ही दिशा में होने लगती है। और जब एक ही दिशा में प्राण की गति होती है तब तो वो ऊर्ध्व की तरफ जाता है और तब जो है सहस्त्रार तक या आज्ञा चक्र को भेद करके ऊपर वो जा सकता है। और इसीलिए अनुशासन बहुत ज़रूरी है। इसलिए यम को सबसे पहला स्थान पतंजलि ने दिया है। तो जो अपने जीवन के अंदर इन पांच यम को आचरण में लाते हैं तो कहते हैं कि बहुत हद तक वो अपने चित्त को शांत कर ही लेता है, लेकिन साथ ही साथ उसका चरित्र भी बहुत अच्छा निर्माण होता है। तो ये यम क्या है उसको भी हम समझते हैं। तो यम यानी अनुशासन, और अनुशासन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसके माध्यम से ही हम अपनी बहिर्मुखी वृत्तियों को रोक करके और एक स्थान पर स्थिर कर सकते हैं। क्यों ज़रूरी है? तो उसको इस रूप में भी हम समझ सकते हैं कि जैसे एक कमरा है, कमरे में खिड़कियां हैं, दरवाजे सब खुला है, बाहर बहुत जोर से हवा चल रही है, आंधी चल रही है, खूब मिट्टी उड़ रही है। कमरे के अंदर अगर आप चाहो कि वो बाहर की धूल मिट्टी ना आए, कमरा साफ रहे, अगर आप उसको साफ करना या रखना चाहते हो तो समझदार व्यक्ति कोई भी कहेगा सबसे पहले भाई खिड़की दरवाजे बंद करो, बाहर से मिट्टी आना बंद हो जाएगी। और जैसे बाहर से मिट्टी आना बंद हो जाएगी तो अंदर की जो मिट्टी है उसको साफ करना आसान हो जाएगा। तो इसी तरह से हमारे जो है पूर्वजों ने ये बात समझाई कि ये जितनी भी हमारी आँख, नाक, कान, ये जितनी इंद्रियां हैं, ये छोटे-छोटे जो है विषयों के आने के, उसकी हवा को आने के द्वार है। और इसीलिए जब तक वो खुला रहेगा तब तक कहते हैं कि बहिर्मुखी वृत्तियाँ बनी रहेगी। और इसीलिए उसको रोकना अनुशासन कि जिसके माध्यम से हम अपनी एनर्जी को, अपनी शक्ति को व्यर्थ में बाहर प्रवाहित होने से रोक देते हैं। तो अब ये ऐसा नहीं है कि भाई ये कुछ क्षण के लिए या कुछ समय के लिए ये जीवन में लाना है, नहीं, ये जीवन जीने का तरीका है। और इसीलिए यम यानी जो अनुशासन है, पांच यम बताए हैं। जो सबसे पहला है वो अहिंसा, फिर है सत्य, फिर उसके बाद अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह। पांच यम बताए गए हैं। तो सबसे पहला यम अहिंसा, अहिंसा, हिंसा ना करना ये अहिंसा है। और अलग शब्दों में, सरल शब्दों में समझे तो कहा कि मन से, वचन से, कर्म से किसी को कष्ट न पहुंचाना ये अहिंसा है। अगर मन से, वचन से या कर्म से अगर आप किसी को कष्ट पहुंचाते हो तो ये हिंसा है। अब बात यह है कि इसको क्यों पालन करना ज़रूरी है, इससे क्या फ़ायदा होता है, क्यों हम इसको पालन करें। तो सबसे पहले जैसे अभी हम समझ रहे थे कि चित्त जो है ये सतोगुण के प्रभाव से बना हुआ है और हिंसा ये तमोगुण को बढ़ाती है। तो जब तमोगुण बढ़ता है तो चंचलता अपने आप बढ़ जाती है और ऐसा साधक अपने मन को, अपने चित्त को स्थिर नहीं कर पाता है। और तमोगुण और हिंसा दोनों आपस में जुड़ा हुआ है। अगर इस बात को समझना है तो हम अपने धर्म ग्रंथों से दृष्टांत ले सकते हैं कि आप सबने ये सुना होगा, रामचरितमानस में, रामायण में ये बात, कथा, कहानी सुनाई जाती है कि जब भगवान रामचंद्र जी वनवास के दौरान और पंपा सरोवर पहुँचे तो कहते हैं कि पंपा सरोवर का जल बड़ा मलिन हो चुका था। वहाँ के रहने वाले आसपास के जो ऋषिगण थे, प्रभु के जब दर्शन हुए बड़े प्रसन्न हुए। प्रभु से प्रार्थना की, प्रभु आपने अपने चरणों के रज के स्पर्श से और अहिल्या नाम की नारी का उद्धार किया और हमारा भी पंपा सरोवर बड़ा मलिन है, आप उसको भी जो है पवित्र कर सकते हैं। तो भगवान रामचंद्र जी के सामने जब ये बात आई कि पंपा सरोवर का जो पानी है उसको शुद्ध करना है, तो कहते हैं कि भगवान ने पहले जो ऋषि मुनि थे उन सबको कहा, आग्रह किया कि आप अपने अपने चरण डालो, पानी को शुद्ध करो। ऋषियों ने बारी बारी से कोशिश की, सबने अपने चरण डाले, लेकिन पंपा सरोवर शुद्ध नहीं हुआ। फिर कहते हैं कि ऋषियों ने प्रार्थना की, नहीं प्रभु आप ही अपने चरण से इसको, चरण स्पर्श से इसको शुद्ध करें। भगवान राम ने भी अपने चरण जो है उस पंपा सरोवर में अपने चरण भी रखे, पानी शुद्ध नहीं हुआ। अब वहाँ जितने लोग थे सबने अपना जो है चरणों का स्पर्श करवाया, पानी शुद्ध नहीं हुआ। तब कहते हैं कि भगवान राम ने शबरी जो है उससे कहा, तो शबरी सकुचाते हुए जो है मना करने लगे। भगवान राम ने कहा नहीं तुम डालो। और कथा में ऐसा बताया जाता है कि शबरी ने अपने चरण पंपा सरोवर में डाले और पंपा सरोवर का पानी निर्मल स्वच्छ हो गया। तो अब यहाँ पर इस बात पर चर्चा होती है कि भाई बड़ा कमाल है, जो ऋषि मुनि है उनके चरण स्पर्श से साफ नहीं हुआ और भगवान राम स्वयं कोशिश किए उनसे भी नहीं हुआ, ऐसा क्यों? तो कहते हैं कि भगवान राम ने कहा कि भाई मैंने यहाँ जब वनवास के समय में और जब देखा कि राक्षसों के माध्यम से ऋषि मुनियों को कितना कष्ट पहुंचाया जा रहा है, तो मैंने भी और जो है अपने अंदर एक प्रण लिया कि इन राक्षसों का मैं वध करूंगा।
और भगवान रामचंद्र जी अनेक राक्षसों का वध करते हुए धीरे धीरे आगे बढ़े। शबरी के पास पहुँचे, उसके पहले कबंध राक्षस को मारा। यानी कबंध का वध करके जब शबरी के पास आए तो भगवान ने कहा कि देखो, मैं भी वध कर रहा हूँ, मैं भी हिंसा कर रहा हूँ और इसीलिए मेरे अंदर भी तमोगुण बढ़ चुका है, इसलिए मैं भी अपने चरणों के स्पर्श से पंपा सरोवर को शुद्ध नहीं कर पाऊँगा। और शबरी के अंदर क्योंकि किसी भी तरह की किसी के भी लिए हिंसा का भाव नहीं था, वो मन से, वचन से, कर्म से किसी को कष्ट नहीं दे रहे थे और इसलिए शबरी के अंदर सतोगुण का प्रभाव इतना था कि जिसके प्रभाव से वो पानी स्वच्छ हुआ, ऐसा हम कथा सुनते हैं। तो जो हम बात कर रहे थे कि अहिंसा ये जो यम है सबसे पहला, उसको हमें अपने जीवन में आचरण में क्यों लाना है? तो देखो, जो हिंसा है, यानी किसी भी तरह से किसी को कष्ट पहुँचाने की जो बात है, चाहे हम अपनी वाणी से किसी को कष्ट पहुँचा रहे हैं, तो जब हम अपनी वाणी से किसी को कष्ट पहुंचाते हैं तो ये एक ऐसा हमारा कर्म बनता है कि उससे क्या होता है कि शायद हम बोल करके बात भूल गए, लेकिन जिसको ये बात हमने बोली है, जिसको ये बात से कष्ट हुआ है, वो वो उस बात को नहीं भूलता है। और हमेशा जब भी वो हमें याद करेगा या किसी भी तरह हमको कहीं पर भी हमारे बारे में चर्चा होगी, उसके अंदर तुरंत वो हमारे प्रति जो नकारात्मक भावना है वो जागृत होगी। यानी जब जब भी वो हमारी तरफ फेंकेगा तो अपनी नकारात्मक भावनाओं को, नकारात्मक जो है, जो वाइब्रेशन को वो हमारी तरफ फेंकेगा। और वो ही नकारात्मक वाइब्रेशन जब हमारे पास आती है तो हमारे राह में, हमारे मार्ग में बहुत बड़ा एक जो है, एक विघ्न बन करके खड़ी हो जाती है। तो जब हम किसी को कष्ट देते हैं तो वास्तव में वो कष्ट उसको तो जितना भी हो, लेकिन उससे कई गुना हमें खुद को वो नुकसान करता है। और ये भी कहा जाता है कि जो व्यक्ति हिंसा में रत है, हिंसक है, किसी भी तरह से जो हिंसा करता है, तो उसके लिए ये भी बात बताई जाती है कि उसके ब्रेन स्ट्रक्चर में कहते हैं कि जो मॉरल जजमेंट जो मेकिंग की जो एक आ, उसके लिए जो इन्वॉल्व होने वाला ब्रेन का जो पार्ट है, कहते हैं कि वो डैमेज हो जाता है। मतलब हिंसा सिर्फ दूसरों को नुकसान करती है ऐसा नहीं, सबसे पहले हमें नुकसान करती है। हमारे अंदर कहते हैं कि जजमेंट मेकिंग की जो एक क्षमता है वही डैमेज हो जाती है। मतलब हम सही ढंग से कोई भी निर्णय नहीं ले पाएंगे, इतना बड़ा नुकसान हमारे ब्रेन में हो जाता है।
और इसीलिए जो है पतंजलि ने सबसे पहला महत्व यम में, यानी योग में अगर आगे बढ़ना है तो सबसे पहली ज़रूरत है वो है अहिंसा की है। तो अब होता क्या है, चर्चा तो अनेक रूप में हम कर सकते हैं, परिणाम की चर्चा पतंजलि ने किया है। परिणाम क्या होता है जब हम हिंसा को अपने जीवन में लाते हैं और अहिंसा को लाते हैं। अहिंसा जब हमारे जीवन में आती है तो कहते हैं उससे इतना हमारा ऑरा इतना ज़्यादा प्रभावशाली हो जाता है, हमारे ऑरा इतना सात्विक हो जाता है और उस हमारे ऑरा के, हमारे आभा मंडल के पास जितने भी आएंगे उसकी भी हिंसा खत्म हो जाती है। और ऐसा हम अपने जो है ग्रंथों में पढ़ते हैं। और स्वयं माता शबरी ने भगवान ram से ये कहा कि मतंग ऋषि का जो आश्रम है और उस आश्रम में कहते हैं कि कोई भी पशु वहाँ पर हिंसक पशु भी आता है तो वह अपनी हिंसा को त्याग देता है। यानी अहिंसा के पालन से हम सिर्फ अपना ही फायदा कर रहे हैं ऐसा नहीं है, लेकिन हम समाज के अंदर भी और जो है दूसरों के ऊपर भी उसका प्रभाव हम डालते हैं। और इसीलिए देखो सबसे आवश्यक बात यह है कि हम अपना जीवन जब जी रहे हैं तो इन बातों का चाहे किसी न किसी रूप में हमेशा हम इस बातों का ध्यान रखें कि जहाँ तक हो सके हम दूसरों को कष्ट पहुँचे ऐसी वाणी ना बोले, ऐसा कोई कर्म ना करे। अब फिर बात ये आती है कि भाई हम तो नहीं करेंगे लेकिन दूसरे करेंगे तो। अब देखो अहिंसा जो है वो कमजोरी नहीं होती है। और ख़ास करके हम सब इस बात को जानते हैं कि अगर आज हम स्वतंत्र भारत में बैठे हैं तो ये भारत को जो स्वतंत्रता मिली वो भी कहते हैं कि अहिंसा के मार्ग से मिली है। और अहिंसक व्यक्ति के पास इतना अपना नैतिक बल होता है कि सामने वाला हिंसक भी उसके सामने कमज़ोर हो जाता है। इसलिए अहिंसा कोई कमज़ोरी नहीं है, अहिंसा हमारे कह कहते हैं कि बल है हमारा, हमारा आत्मिक बल है, हमारा सहज स्वभाव है। इसलिए हमको अहिंसा को अपनाना है और उसके माध्यम से हम अपने चरित्र को बहुत ही सुदृढ़ बना सकते हैं। और अध्यात्म की राह पर आगे बढ़ना है तो अहिंसक होना ये सबसे पहली आवश्यकता है जो हम सबको जो है अपने जीवन में धारण करनी है, आचरण में लानी है। और अहिंसा के मार्ग पर चल करके और हम अपनी जो है अध्यात्म की यात्रा को, ध्यान साधना की यात्रा जो है उसमें बहुत जल्दी प्रगति कर सकते हैं। इसीलिए हमें इसको अपनाना है।